Hello dear students, welcome again to my channel maths with Pooja. हम class 8 के Maths का चैप्टर नंबर 4 कर रहे हैं, Data Handling, आंकड़ोंकाप्रबंधन, जिसका इंट्रोडक्टरी लेक्चर मैं पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। और ये पूरा सिलेबस आपका न्यू Maths 2023-24 के अकॉर्डिंग मैं करवा रही हूँ। तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको इंट्रोडक्शन दी थी, मैंने बताया था कि किस तरह से डाटा को हम, अ, ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं। तो अभी, अभी हम ना तो एग्जाम्पल्स पर पहुँचे हैं ना एक्सरसाइज पर। हाँ, एक बात और मैं क्लियर कर दूं कि न्यू Maths में ये हमारी एक्सरसाइज 4.1 है न्यू Maths में, और जो ओल्ड Maths है उसकी ये एक्सरसाइज 5.2 है। तो जिन स्टूडेंट्स के पास ओल्ड बुक है वो वहाँ से अपना टैली कर लीजिएगा। और एक बात और मैं क्लियर करना चाहूँगी कि अगर इन नोट्स की आपको PDF चाहिए तो आप टेलीग्राम पर मेरे ग्रुप को ज्वाइन करें, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मैंने व्हाट्सएप ग्रुप भी आपके लिए बनाया हुआ है, तो आप अपने डाउट्स भी मुझसे अच्छे से शेयर कर सकते हो। तो अब आज के लेक्चर में हम क्या करने जा रहे हैं, देखिए ये मेरे पास दोनों ही मीडियम्स की बुक्स हैं, मैं आपको दिखला देती हूँ पहले तो जल्दी से, ताकि बच्चों को ये रहता है कि भी हमारे चैप्टर्स टैली नहीं करे। चैप्टर नंबर 4 हिंदी मीडियम का है ये हमारा इंट्रो मैंने दे दिया। और सबसे पहले हम ये तीन क्वेश्चंस करेंगे विच आर वेरी इंपॉर्टेंट, इनको करना बहुत ज़रूरी है आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए, प्रयास कीजिए। ये तीन क्वेश्चन हमारे पास हैं और ये मेरे पास बिल्कुल सेम इंग्लिश मीडियम की अपनी बुक है, ये पुराने वाली बुक है, ठीक है। तो आप, मैंने आपको बता दिया कि 5.2 एक्सरसाइज है ये अपनी, पेज नंबर 71 है। तो उसमें ये क्वेश्चन है हमारे ट्राई दीज, आप देख लीजिए वही तीन क्वेश्चंस यहाँ हैं हमारे और वही तीन क्वेश्चंस हमारे इंग्लिश हिंदी मीडियम में हैं। और स्टेटमेंट्स मैंने दोनों की पहले ही राइट कर ली हैं। अ, लैंग्वेज का कोई फ़र्क नहीं होता है, ये सब हमारे मन में वहम होता है कि भाई हिंदी मीडियम आसान है या इंग्लिश मीडियम, जिनको जो कंफर्टेबल लगती है लैंग्वेज आप उसमें अंडरस्टैंड करें। Maths में तो जस्ट सॉल्यूशन करना होता है, ठीक है। तो हम आज करने जा रहे हैं ट्राई दीज, यानी प्रयास कीजिए, पहला, सबसे पहला प्रयास कीजिए ट्राई दीज, जो कि अपना एक्सरसाइज 4.1 से पहले आ जाता है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या कहा गया है कि दी गई सूचना को निरूपित करने के लिए एक उपयुक्त आलेख खींचिए, draw an appropriate graph to represent the given information. ये है हमारा उसका पहला क्वेश्चन। हम इसको समझते हैं और हम देखते हैं कि हम किस तरह से इसमें ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं। एक बार मैं बुक उठाना चाहूँ, <clears throat> सॉरी, एक बार बुक उठाकर मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि फर्स्ट क्वेश्चन ये है, मंथ जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, नंबर ऑफ वॉचेज सोल्ड, कि भाई जुलाई में 1000 वॉच बिकी हैं, अगस्त में इतनी, सितंबर में इतनी, अक्टूबर में इतनी, नवंबर में इतनी और दिसंबर में इतनी। सेम हमारे हिंदी मीडियम में है कि जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के महीने में बेची गई घड़ियों की संख्या।
तो इनके लिए बेस्ट क्या रहेगा? देखो, आप इसको दंड आरेख से भी दिखा सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा डाटा है। तो मुझे जो लग रहा है कि हम अगर इसको पिक्टोग्राफ से बनाएं, यानी कि चित्र आलेख से बनाएं, तो वो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। समझ में आ रही बात? तो इसके लिए मैं बनाने जा रही हूँ पिक्टोग्राफ, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं चित्र आलेख। तो सब कुछ मैंने ऑलरेडी लिख दिया है, यहाँ मंथ्स लिख दिए हैं, यहाँ बेची गई घड़ियों की संख्या यानी कि नंबर ऑफ वॉचेज सोल्ड। अब एक बात पे ध्यान दो कि थाउजेंड वॉच हमारी जुलाई में सोल्ड हो रही है, थाउजेंड, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, फिफ्टीन हंड्रेड, टू थाउजेंड, दो हज़ार, पच्चीस सौ, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, पंद्रह सौ। तो अब आप ये देखो कि हम सिंबल दिखाते हैं चित्र आलेख में, पिक्टोग्राफ में हम एक सिंबल दिखाते हैं। तो मैं घड़ी का सिंबल तो मैं बना सकती हूँ। तो यहाँ पर ये मैंने घड़ी बनाई बारह तीन छः नौ, और इस तरह करके हम घड़ी बना लेते हैं। ये एक सिंबल कितनी घड़ियों के लिए हम लेके चलें कि हम आसानी से बना सकें। लगाओ भी दिमाग जल्दी से, मेरे लिखने से पहले आप दिमाग लगाओ कि इसको मैं एक घड़ी दिखाऊं, दस दिखाऊं, सौ दिखाऊं, टू हंड्रेड दिखाऊं, फाइव हंड्रेड दिखाऊं, थाउजेंड दिखाऊं, कितनी दिखाऊं? बोलो जल्दी बोलो, क्या आया माइंड में? फाइव हंड्रेड वॉचेज, पाँच सौ घड़ियाँ। जो एक सिंबल है वो फाइव हंड्रेड वॉचेज को, पाँच सौ घड़ियों को अगर दिखाता है तो हम आराम से कर सकते हैं। तो जुलाई में थाउजेंड यानी कि एक हज़ार घड़ियाँ हमारी सोल्ड हो रही हैं, और अगस्त और सितंबर में फिफ्टीन हंड्रेड यानी पंद्रह सौ। क्लियर है मेरी बात आपको? तो बनाऊं अब मैं यहाँ पर। अब देखो भाई, जुलाई एक एक सिंबल पाँच सौ घड़ियों को दिखा रहा है, तो थाउजेंड के लिए कितने सिंबल बनाने पड़ेंगे मुझे? दो। तो यहाँ दो घड़ियाँ बना दो इस तरीके से, बहुत सफाई से अपना बना लेना डायग्राम। इस तरह से आप थोड़ा सा यहाँ निशान भी लगा सकते हो। तो एक घड़ी पाँच सौ को दिखा रही है, तो दो घड़ियाँ कितने को दिखाएंगी? थाउजेंड को दिखाएंगी। ये इसमें हमने तीन बजा दिए हैं, तो ये होगी थाउजेंड वॉच। क्लियर है? अब सितंबर में और अगस्त में फिफ्टीन हंड्रेड यानी पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, तो पंद्रह सौ के लिए फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टेबल लर्न होनी बहुत ज़रूरी है, तभी हम अंदाज़ा लगा पाएंगे कि फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है। तो आप इस तरीके से यहाँ तीन सिंबल बनाओगे, ठीक है। वन जल्दी से हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं। आपको ड्रॉ करते हुए मेरे को देखना भी है, तभी आप ड्रॉ कर पाओगे। इसको तो आप पेन से भी बना सकते हो अगर आपकी ड्राइंग अच्छी है तो, ठीक है। यहाँ पर भी सितंबर में भी हम तीन ही सिंबल बनाएंगे। एक सिंबल का मतलब बार बार मैं रिपीट कर रही हूँ, पाँच सौ घड़ियाँ, ठीक है। तो दो सिंबल का मतलब फाइव टू जा टेन थाउजेंड, और तीन का मतलब फिफ्टीन हंड्रेड, पाँच सौ, दो का मतलब हज़ार, तीन का मतलब पंद्रह सौ। अक्टूबर में टू थाउजेंड, तो टू थाउजेंड के लिए क्या करना चाहिए मुझे, चार, फाइव फोर जा ट्वेंटी, पीछे की जीरोज़ को तो बाद में काउंट करना है ना। तो ये अपनी चार वॉच मैंने यहाँ बना दी, तो इससे हमें क्लियर हो गया, देखते ही पता लग जाएगा कि जिसको टेबल आती है, जिन बच्चों को टेबल लर्न है, जिन बच्चों को पहाड़े याद हैं, उन्हें तो देखते ही पता लग जाएगा। और नवंबर में सबसे ज़्यादा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, पच्चीस सौ घड़ियाँ हमारी बिक रही हैं। तो भैया पांच सिंबल बना दो यहाँ पे उठा के, ठीक है, पाँच पंजे पच्चीस, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये तैयार हो जाएगा पिक्टोग्राफ। क्लियर है? अगर कुछ किसी बच्चे को लग रहा हो कि भाई मुझे बार ग्राफ बनाना चाहिए तो आप बार ग्राफ ट्राई कर लीजिएगा, कोई डाउट हो तो मुझसे शेयर कर लीजिएगा। और दिसंबर में हमारी फिफ्टीन हंड्रेड सेल हुई हैं, तो मैंने यहाँ पर थ्री सिंबल्स ऑफ वॉचेज बना दिए हैं, घड़ियों के तीन चिन्ह मैंने यहाँ पर बना दिए हैं। और इसके बाद मुझे नहीं लगता कि किसी भी स्टूडेंट को मीडियम वाइज कोई भी दिक्कत आनी चाहिए। हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो हिंदी वाला पार्ट नोट कर ले, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो इंग्लिश वाला पार्ट नोट करें, एंड दैट्स ऑल। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। सेकंड पे चलते हैं। ये है भाई हमारा ट्राई दीज का सेकंड क्वेश्चन, बच्चों की संख्या। देखो क्या है कि तीन स्कूल्स हैं, पहले ना स्टेटमेंट को समझा करो, सीधा मतलब सॉल्व करने मत लग जाया करो। आपको यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ दिख रहा है बच्चों की संख्या, children who prefer, school A, school B, school C, पैदल चलना, साइकिल से चलाना, साइकिल चलाना, वॉकिंग, साइकिलिंग, फोर्टी। ये क्या दिखा रहा है कि स्कूल ए में जो बच्चे हैं जो पैदल जाते हैं, बाय वॉक जाते हैं, वो फोर्टी हैं और साइकिल से फोर्टी फाइव। स्कूल बी में फिफ्टी फाइव स्टूडेंट्स पैदल चल रहे हैं, वॉक करके जा रहे हैं, ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स साइकिल चला के जा रहे हैं। स्कूल सी में पंद्रह पैदल जा रहे हैं, पैंतीस वॉक करके जा रहे हैं। तो इसके लिए सबसे अच्छा डायग्राम क्या रहेगा? तीन डायग्राम मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताए थे, ठीक है, तीनों आपको याद हैं या नहीं? देखिए जल्दी से मैं रिवाइज करा देती हूँ। एक मैंने ये बताया था भैया पिक्टोग्राफ बना सकते हो, दूसरा मैंने बताया था दंड आलेख जिसके दो पार्ट्स थे, सिंगल और डबल, और थर्ड मैंने बताया था पाई चार्ट। अब लगाओ दिमाग कौन सा बनाना चाहिए उसमें हमें। भाई वीडियो को पॉज करके एक मिनट के लिए खुद भी सोचा करो कि क्या आप अच्छे से इसमें बना सकते हो। डबल डाटा दिखाई दे रहा है तो मेरे अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पर द्विदंड आलेख यानी कि डबल बार ग्राफ बनाते हैं, सुन रहे हो बात को, डबल बार ग्राफ, द्विदंड आलेख अगर हम यहाँ बनाते हैं तो वो हमारे लिए बहुत बेटर रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो ये देख लीजिए भाई, मेरे हथियार तैयार हैं, मेरे पास स्केल है, इरेजर है, पेंसिल है और भाई अपना कंपास है, प्रकार है, सब चीज़ें हैं मेरे पास। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक अच्छे से दो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। आ, एक हम अपनी ऊर्ध्वाधर यानी कि वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे और एक हम अपनी हॉरिजॉन्टल यानी कि क्षैतिज रेखा को ड्रॉ करने जा रहे हैं। आपको अभी दिखाई नहीं दे रहा होगा तो मैं कैमरा दोबारा से सेट कर देती हूँ। अब देखिए भाई, अब ये पूरा हमारा फ्रेम में आ चुका है। एक लाइन मैंने ये ड्रॉ कर ली है, एक लाइन ये ड्रॉ कर ली है। आ, हमेशा हम इन चीज़ों को नीचे शो करेंगे और जो ये नंबर्स हैं इनको यहाँ पर। तो अब आप ये देखो कि फाइव की टेबल में सब कुछ आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे पास यहाँ ऑलरेडी लाइंस ड्रॉ हैं, तो मैं इनको, अभी मुझे कंपास की कोई ज़रूरत नहीं है तो मैं पेंसिल को बाहर ले लेती हूँ। फाइव टेन फिफ्टीन, ठीक है, फाइव टेन फिफ्टीन। पता है लाइन वाली नोटबुक पे तो बहुत ही आसान होता है हमारे लिए बनाना। ट्वेंटी फाइव बाई थर्टी, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस पैंतीस थर्टी फाइव चालीस फोर्टी फोर्टी फाइव यानी पैंतालीस और पचास और ये पचपन फिफ्टी फाइव और ये आ जाएगा सिक्सटी। ये हमने क्या लिखा है, ये हमने बच्चों की संख्या लिखी है। तो आप ऐसे हाथ को टेढ़ा करके यहाँ पर ज़रूर लिखेंगे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। इन छोटी-छोटी बातों का आपने ध्यान रखना है। अगर आप इनको नहीं लिखोगे तो एग्जामिनर को समझ नहीं आएगा कि आपने क्या लिख दिया है। समझ रहे हो ना मेरी बात को? तो यहाँ आपने लिखना है बच्चों की संख्या। अब यहाँ पर आप क्या करेंगे, स्कूल ए बी और सी, ये देख लीजिए तीन स्कूल्स हैं हमारे, स्कूल ए बी और सी, और तीन ही हैं तो अच्छी दूरी पर, क्योंकि हमें डबल ग्राफ बनाना है तो अच्छी डिस्टेंस पर हम लेंगे ताकि हमारे वो ग्राफ जो है वो होच पोच ना हो जाएं। ये अब देखो भाई लगभग पंद्रह सेंटीमीटर की हमारी ये लाइन है, तो क्यों ना हम पाँच पंद्रह पर थोड़ा दूर हो जाएगा, चार ले लो, चार और भाई ये अपना आठ और ये अपना हो जाएगा बारह। इस साइन को इसको आप भूल जाना, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाता है स्कूल ए, स्कूल बी और स्कूल सी, हो गया। अब आपको पहले ग्राफ बनाना है पैदल चलने वाले बच्चों का, यानी कि जो वॉकिंग करते हैं, तो फोर्टी, फिफ्टी फाइव और फिफ्टीन, चालीस, पचपन और पंद्रह, ये आपने याद रखना है। तो अब आप क्या करोगे, अब जैसे पिछले में मैंने लेक्चर में बताया था कि अगर सिंगल बनाना है तो दोनों तरफ डॉट लेंगे, लेकिन अब हम ए के लेफ्ट में एक ग्राफ बनाएंगे, ए के राइट में एक ग्राफ बनाएंगे। सुन लो मेरी बात, पहले मैं स्कूल ए का ग्राफ बनाऊंगी। अब जब हम इस तरह का ग्राफ बनाते हैं तो हमें यहाँ ऊपर कहीं मैं ब्लैक पेन से लिख देती हूँ कुछ चीज़ें ताकि आपको दिख जाएं अच्छे से। जब हम इस तरह का ग्राफ बना रहे हैं तो वो हम यहाँ लिखेंगे कि वो पैदल चलने वालों के लिए है, यानी कि इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे लिखेंगे वॉकिंग के लिए है। और जब हम इस तरह की लाइंस ड्रॉ कर रहे हैं तो वो हमारा हर चीज़ पता है ग्राफ में क्लियर होनी चाहिए साइकिल चलाने वाले के लिए, क्योंकि ग्राफ तो आपने बनाया है लेकिन अगला तो तभी समझेगा ना जब आप उसको सारी बातें समझा पाओगे, ठीक है ना। अब देखने वाले को पता लग रहा है कि भाई जो प्लेन है वो पैदल चलने वाले हैं, जिसमें लाइन खींची हुई है भैया वो साइकिल चलाने वाले हैं, ठीक है। अगर आपने ये बात नहीं लिखी तो एग्जामिनर को कोई पता थोड़ी, उसको बेचारे को सपने थोड़ी आ रहे हैं कि कौन सा ग्राफ है उसका, ठीक है ना। अब हम पैदल चलने वालों को देखेंगे तो देखो चालीस, पचपन और पंद्रह। अब आपने एक बात का ध्यान रखना है कि सभी ग्राफ्स की जो विड्थ है वो सेम होनी चाहिए। तो ए के लेफ्ट में आ, मैं ले लेती हूँ कोई एक सेंटीमीटर, तो ज़्यादा ना हो जाए, नहीं होगा, चलो आ, हाफ ही ले लेते हैं। देखो यहाँ आपको नहीं दिखाई दे रहा हो तो मैं थोड़ा सा एनलार्ज करती हूँ, एक बार कैमरा देखें ज़रा। अब आप अच्छे से देखें कि मैंने ए पर यहाँ पेंसिल रखी और यहाँ रखी, तो ये कोई हाफ सेंटीमीटर यानी कि भाई जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर का हो गया। तो एक लाइन मैं यहाँ से ड्रॉ करूँगी, एक लाइन यहाँ से, और कहाँ तक ले जाऊँगी, चालीस तक मैं इसको लेकर जाने वाली हूँ, फोर्टी तक मैं लेकर जाने वाली हूँ, क्योंकि हमारे सामने क्या डेटा है कि जो साइकिल से जाने वाले बच्चे हैं स्कूल ए में वो फोर्टी हैं। अब फोर्टी वाली लाइन ये है तो थोड़ा आइडिया ले लो, या तो आपको ऐसा करना पड़ेगा कि फोर्टी पर थोड़ी सी ऐसे लाइन लगानी है। अब ए पर जो मैंने ये दो डॉट्स लगाए हैं, दिख रहे हैं ना आप सबको, ब्लैक पेन से इनको डार्क कर दूं हल्का सा, भाई थोड़ा वीडियो में दिक्कत ना आ रही हो आपको देखने में। तो यहाँ से बेटा ऐसे और यहाँ से ऐसे, और आपने कहाँ तक ले जाना है, फोर्टी तक ले जाना है, और इसको यहीं छोड़ देना है। और जो ये एक्स्ट्रा लाइंस हैं ये भाई आपको अब यहाँ से इरेज करनी पड़ेंगी, ठीक है। ये हो गया स्कूल ए का पैदल चलने वाले बच्चे, इसमें सिंगल भी समझ आ जाएगा आपको। अब स्कूल बी में पैदल चलने वाले कितने हैं, फिफ्टी फाइव। फिफ्टी फाइव वाली लाइन का आइडिया लगा लो, ये है देखो लाइन वाली नोटबुक में मैं बार बार बोल रही हूँ, बहुत आसान होता है। तो अब ये बी पे मैंने रखा, हाफ सेंटीमीटर पर यहाँ डॉट लगाया, और यहाँ से मैं बिल्कुल स्ट्रेट, ये स्ट्रेट ध्यान कर लेना, थोड़ा सा बिल्कुल सीधा खींचना है, फूटे को टेढ़ा नहीं रखना है, स्केल को टेढ़ा नहीं होने देना है, ठीक है भाई। हाँ, इधर से मैं भी थोड़ा सा देख लेती हूँ कहीं टेढ़ा ना हो जाए, नहीं है, बिल्कुल भी टेढ़ा नहीं है। तो यहाँ से हम स्ट्रेट लाइन अपनी ड्रॉ करेंगे फिफ्टी फाइव तक, दूसरी स्ट्रेट लाइन हम यहाँ से ड्रॉ करेंगे और ये आ गई हमारी फाइव पर। क्लियर है? अब हमें साफ दिखाई दे रहा है कि बी स्कूल के 55 स्टूडेंट्स पैदल जा रहे हैं और ऐसे ही सी स्कूल का 15 तक ले जाएंगे, तो 15 तो भैया यहीं पे ही है हमारा, और हाफ सेंटीमीटर मैंने आपको बोला ये लेना है, तो 15, 5, 10 और 15 थर्ड लाइन तक बस इसको ले जाओ। तो ये तो हो गए पैदल चलने वाले। अब ये है सिंगल बार ग्राफ आपका, डबल इसी में बनाना है तो ऐसे बनाना है। 45 स्टूडेंट्स है जो साइकिल पे जा रहे हैं, तो ये 40 से अगली लाइन ही 45 है, तो एक लाइन तो इसी को टच करते हुए देखो ये 40 तक है, तो यहाँ तक ले जाओ बेटा 45 तक। ना समझ आए ना जिन बच्चों को, तो पहले 45 से ऐसे लाइन ड्रॉ कर लो, तो आपको ऊपर दिख जाएगा कि आपने अपनी लाइन कहाँ तक ले जानी है। और अब आधा सेंटीमीटर ही इधर निशान लगा लो, ये डॉट दिख रहा है भाई, ये डॉट दिख रहा है सबको, आधा सेंटीमीटर पे, और इस डॉट से फिर हम ले जाएंगे 45 तक। अब यहाँ एक ध्यान रखना है कि ऐसे हमने इसको फिल कर देना है, क्योंकि हमने ऊपर बताया हुआ है कि इस तरह वाले साइकिल चलाने वाले बच्चे हैं। अब देखो स्कूल ए में ये बात हमारी क्लियर हो रही है कि 40 स्टूडेंट साइकिल से पैदल जा रहे हैं, 45 स्टूडेंट से साइकिल से जा रहे हैं। अब ये 25 और 35 है, ठीक है, तो इसको थोड़ा ऊपर करते हैं नोटबुक को। 25 बी से पहले तो हाफ सेंटीमीटर पे एक डॉट लगा लो, ये मैंने 6 पे रखा तो ये मैंने 6.5 पे डॉट लगा दिया। कहाँ तक ले जाना है, 25। देखो जिन बच्चों को ना समझ आए तो 25 से हल्की सी लाइन यहीं इसके साथ से ही ऐसे खींच दो, अब आपको दिख जाएगा कि ये लाइन आपने यहाँ तक लेकर जानी है। तो 25 यहाँ तो ज़रूरत ही नहीं है 25 तक, तो ये लाइन ऑलरेडी अपनी ड्रॉ हो ही रही है, और इसको ऐसे फिल कर दो और इस पर 25 ऐसे राइट कर दो, ठीक है, आ गया समझ में। और थर्ड है अपना 35, ठीक है, तो अब मैं वो 35 थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, अब आपको मेरे ख्याल से समझ आ गया है। 35 तक ले जाते हैं, तो 35 ये रहा, 35 के सामने बेटा ऐसे हल्का सा ऐसे मार्क कर लो, इसको हम बाद में रब कर देंगे, दिख रहा है ना अभी आपको। तो सी से हाफ सेंटीमीटर पर हमने ये मार्क करना है यहाँ इस तरीके से। अब सी इस ये लाइन तो कहाँ तक है, ये तो केवल 15 तक है, जाना है 35 तक, तो अब ये आगे बढ़ेगी। ये लाइन 55 तक ऑलरेडी थी, तो 25 तक हमें जाना नहीं था, वो बीच में ही पड़ रहा था। अब इसको तो बढ़ाना पड़ेगा, इस वाली लाइन को बढ़ाना पड़ेगा और इसके साथ वाली लाइन को भी बढ़ाना पड़ेगा, और यहाँ तक ले जाएंगे, कहाँ तक, 35 तक, और इसको ऐसे कर देंगे। और जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हमने इरेज कर देना है। और एक बात और रह गई है, यहाँ नीचे भी आपने लिखना है स्कूल। हाँ, हिंदी में लिखोगे तो अपना क्या लिखोगे, विद्यालय। तो इन सब चीज़ों का आप ध्यान रखोगे तो देखो कितना साफ सुथरा नीट एंड क्लीन आपका ग्राफ आया है। ये तभी आपको इसके नंबर मिलेंगे, अदरवाइज इस तरह आपको नंबर नहीं मिलेंगे। कोई भी डाउट है, कोई भी डाउट है तो मैं क्या बता रही हूँ आपको, टेलीग्राम पर आपका सिक्स टू एट्थ का अलग ग्रुप है, व्हाट्सअप पर एट्थ क्लास का अलग से ग्रुप है और कमेंट बॉक्स में भी आप मुझे शेयर कर सकते हो। और अगर लेक्चर पसंद आ रहा है तो अभी पॉज करके सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर करो। आगे देखते हैं और अब हम सॉल्व करेंगे भाई अपना लास्ट पार्ट ट्राई दीज का। ये है क्वेश्चन नंबर थ्री बेटा। स्टेटमेंट आप अपनी दोनों बुक्स में से टैली कर सकते हो, देख सकते हो। आ, जल्दी से समझ लो। Percentage wins in one day international by eight top cricket teams. ये आठ टीम है। चैंपियंस ट्रॉफी से वर्ल्ड कप सिक्स तक साउथ अफ्रीका पिछहत्तर परसेंट जीता है, ऑस्ट्रेलिया इतना, श्रीलंका इतना एंड सो ऑन। और last ten one day international, O D I का मतलब होता है वन डे इंटरनेशनल, यानी एक दिवसीय मैचों में कितना बार जीता है। क्लियर है? ये आपका रहा हिंदी मीडियम का मैथ। सेम स्टेटमेंट है कि चैंपियन ट्रॉफी से तब तक कितनी बार जीता है, और ये तो डबल है तो फिर से हमें क्या बनाना है, द्विदंड आलेख बनाना है। अब मैं होप कर रही हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। तो मैंने पहले से ही यहाँ पर ये अपना तैयार कर लिया है। एक लाइन आपने यहाँ ड्रॉ की, मैंने दो दो, क्योंकि आठ टीम है तो मैंने दो दो सेंटीमीटर के डिफरेंसेस पर यहाँ पर टीम्स लिख दिए। देख लो नीचे देख लो, टीम्स यानी कि टीम लिखा है मैंने, South Africa, Australia, Sri Lanka, New Zealand, England, Pakistan, West Indies और इंडिया। और इनके जो रन्स की विनिंग की जो परसेंटेज है वो 78 तक जा रही है। तो मुझे ये पूरा एरिया बहुत बड़ा चाहिए था, इसलिए मैंने यहाँ पर लाइन वाइज देखो ज़्यादा आसानी रहती है, पाँच पाँच के गैप पर ले लिया। अब मान लो आपको जैसे यहाँ पर अब ज़रूरत पड़ जाए 61 की, सुनना मेरी बात ध्यान से, 61 की ज़रूरत पड़ जाए तो ये आपका 60 है, इसके यहाँ फोर इक्वल पार्ट्स आप करोगे और इससे जस्ट ऊपर आपका 61 आपको तैयार मिल जाएगा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। और बिल्कुल लास्ट वाले क्वेश्चन की तरह आपको शो करना पड़ेगा कि जो सिंगल वाला है, अब ये देखो ये क्या लिखा है मैंने, ये अपनी बुक से आप देखना, champion trophy to world cup six, champion trophy से वर्ल्ड कप सिक्स तक, last ten one day international 2007 में पिछले दस वनडे इंटरनेशनल। तो यहाँ पर आप भी शॉर्ट में ही लिख देना champions trophy to world cup zero six, यानी आप इनको ना नाम भी दे सकते हो। देखो मैं आपको बताऊं, आप इसको ए नाम दे दो और आप इसको बी, हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी, और यहाँ पे आप शो कर दो कि ये ए को इंडिकेट कर रहा है, और जब हम इस तरह का स्केच बना रहे हैं तो वो बी वाली परसेंटेज को इंडिकेट कर रहा है। अब एक चीज़ और देखना, नोटबुक को टेढ़ा करूं तो मैंने यहाँ लिखा है परसेंटेज विंस, जीतने का प्रतिशत। तो ये चीज़ें आपने ज़रूर मेंशन करनी है। कहीं आप ऐसे सीधे चार चार डंडे खींचकर खड़े हो जाओगे मैडम दो बार ग्राफ तैयार हो गया, तो कोई टीचर आपको मार्क्स नहीं देने वाला है। भाई ग्राफ का मतलब क्या है, देखते ही सब कुछ क्लियर हो जाए, समझ आ जाए, वो ग्राफ है। तो बिल्कुल उसी तरीके से लास्ट क्वेश्चन की तरह आधा आधा इंच, आधा आधा सेंटीमीटर के मार्जिन पर लेंगे। अब मैं दोनों इकट्ठे ड्रॉ करूंगी, ए में 75% और बी में 78% साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका अगर आपका यहाँ है, ध्यान देना ये एक पे है, तो आधा सेंटीमीटर मैंने इधर डॉट लगाया और आधा इधर, एक ग्राफ इधर बना, बार इधर बनाऊंगी, देख लो ध्यान से, आधा इधर लगाया, आधा सेंटीमीटर पे इधर लगाया, एक इधर बनाऊंगी, एक इधर बनाऊंगी। तो ये है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव कहाँ है अब देख लो, ये है, मैंने यहाँ हल्का सा डॉट लगा लिया पहचान के लिए। आप वीडियो को जूम भी कर सकते हो अगर आपको ना पता हो तो, लेकिन मुझे पूरा दिखाना पड़ेगा तो पूरा ड्रॉ कर रही हूँ मैं। और ये वही अपना ले जाओ सेवेंटी फाइव तक, हो गया, ये ये बन गया, ये आ गया सेवेंटी फाइव। अब है सेवेंटी एट। तो अब मेरी बात ध्यान से देखना, थोड़ा सा मैं जूम करती हूँ इसी को और फिर आपको बताती हूँ। ए, देखें एक बार, इधर आ जाएं, ए, ये देखें भाई, ये आपका सेवेंटी फाइव है और ये एट्टी है, तो ये आएगा सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सेवन, सेवेंटी एट और सेवेंटी नाइन। समझ गए ना मेरी बात को। ये सेवेंटी फाइव से अगला है सेवेंटी सिक्स, उससे अगला है सेवेंटी सेवन और उससे अगला ये है सेवेंटी एट। अब आप क्या करो, इस सेवेंटी एट पे स्केल को ऐसे रखोगे और एक लाइन हल्की सी यहाँ ड्रॉ कर लो, हल्की सी, हो गया, समझ आ गया। अब आपने क्योंकि साउथ अफ्रीका को दिखाना है तो इसी वाली लाइन को आगे सेवेंटी एट तक बढ़ाना है। अब मैं वीडियो को फिर छोटे उसमें ला रही हूँ, ठीक है भाई। आपने लॉजिक को समझना है, जब तक वहाँ नहीं दिखेगा आप कैसे करोगे। तो सेवेंटी एट पहले ऐसे लगा लोगे तो कन्वीनियंट रहेगा। तो ये मिलाया और ये डॉट मैंने यहाँ पहले से लगा रखा था हाफ सेंटीमीटर पर, तो ये बेटा जी अपना हो गया सेवेंटी एट। और यहाँ मार्क करेंगे, यहाँ सेवेंटी एट परसेंट लिखेंगे और साथ के साथ इसको ऐसे फिल कर देंगे तो क्लियर हो जाएगा कि भाई साउथ अफ्रीका ने कब कब क्या क्या आ, कितने परसेंट विनिंग की है। और ये एक्स्ट्रा पार्ट्स को आपने इरेज ज़रूर कर देना है। Is it okay with it? चलूँ भाई आगे, समझ आ रहा है ना आपको। अब आ जाओ ऑस्ट्रेलिया पे, सिक्सटी वन और फोर्टी है ना, उसने वर्ल्ड कप वगैरह ज़्यादा जीते हैं लेकिन वनडे में ज़्यादा नहीं जीता। सिक्सटी वन कहाँ मिलेगा, अब ये सिक्सटी है तो इससे जस्ट ऊपर मैंने डॉट लगा रखा था यहाँ पहले, ये सिक्सटी है, ये सिक्सटी वन है, तो हल्की सी लाइन लगाई ऑस्ट्रेलिया के दोनों तरफ, सबके दोनों तरफ पहले मैं ना हाफ हाफ सेंटीमीटर पे मार्क कर ही देती हूँ सबके, क्योंकि हमने सभी का डबल ग्राफ खींचना है। तो ये टू है तो एक डॉट मैं यहाँ लगा देती हूँ वन पॉइंट फाइव पे और एक यहाँ टू पॉइंट फाइव। ये फोर है तो एक यहाँ लगा देती हूँ और एक यहाँ लगा देती हूँ। मिक्स मत कर देना इनको, मिक्स मत कर देना, ठीक है। अब आपको ये बात समझ आ जानी चाहिए और देख के नकल नहीं करनी है, समझना है, अपने आप से बनाना है। नहीं समझ आए तो अपने डाउट्स आपने मुझसे शेयर करने हैं। पहले मैंने हाफ हाफ सेंटीमीटर पे मार्क कर दिया है। अब हम फटाफट चलते हैं, ऑस्ट्रेलिया को सिक्सटी वन तक लेकर जाते हैं और यहाँ से भी फिर इसको सिक्सटी वन तक लेकर जाते हैं। विड्थ का ध्यान रख लेना भाई आप, ये सब बराबर विड्थ के होने चाहिए। हो गया, इसकी जो एक्स्ट्रा लाइन बचे उसको साथ के साथ इरेज कर दो। और फिर अगला है फोर्टी, तो फोर्टी की लाइन तो ये दिखाई दे ही रही है, यहीं पे है फोर्टी हमारा, तो यहाँ से हम इसको फोर्टी तक ले जाते हैं। नहीं दिखे किसी को ये लाइन तो अपना पहले ऊपर से जैसे मैंने बताया उस मेथड से लाइन ड्रॉ कर लो और इस तरीके से आपने इसमें मार्क कर देना है। क्लियर है? तो मैं एक बार इसको जल्दी से ड्रॉ करके फिर दिखाती हूँ। तो बेटा वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए मैंने बाकी के यहाँ पर सारे के सारे जो बार्स हैं वो पहले ही बना दिए, सारे दंड बना दिए हैं। और फिर भी आपको कोई डाउट रहे तो आपने मुझे ज़रूर से ज़रूर शेयर करना है और फ्री फ्री होके आपने मेरे से पूछना है कि मैम ये बात समझ में नहीं आई है तो मैं दोबारा से ज़रूर बताऊंगी। और अगर लेक्चर पसंद आए तो एक छोटा सा काम ज़रूर करें कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपका कोई सजेशन हो तो मुझे ज़रूर आपने देना है। Thank you.